नमस्कार, एक और नया वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को एक बनता हुआ घर का जो अब तक का पूरा काम किया गया है इसके बारे में बताना चाहता हूँ। घर के अंदर भी ले चलूँगा, दिखाऊँगा किस तरीके से काम किया जा रहा है और साथ में इस तरीके से आप अपने घर के लिए काम करवाते हो तो आपको कितना रुपये तक का खर्चा आ सकता है, इसके बारे में भी आप लोग को पूरा जानकारी देना चाहता हूँ। बात कर लेते हैं बाहर वाला जो आप देख पा रहे हो साइड व्यू इसका, तो यहाँ पे एक एग्जिट डोर दिया गया, उसके साथ साथ ये ऊपर वाला हिस्सा में आप देखिएगा तो लगभग साढ़े तीन फीट के आसपास का छज्जा निकाला गया है। जो भी इस घर का विंडो है कुछ इस तरीके से यहाँ पे बनाया जा रहा है बॉक्स के साथ में। इसके साथ साथ ऊपर में कुछ इस तरीके से पैरापेट वाल का भी काम किया जा रहा है। साथ में यहाँ पे स्टेनलेस स्टील का रेलिंग के साथ में जो पोर्टिको है उसके ऊपर में काम है वो किया गया है। घर के अंदर भी चलेंगे, एक बार आप बाहर से देख लीजिए कि किस तरीके से बनाया जा रहा है। ये पोर्टिको है, तीनों तरफ से आर्क शेप के साथ में यहाँ पे काम है वो किया गया है। बाहर से आप देख सकते हो कि प्लास्टर तक का जो काम है वो ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है। तो चलिए चलते हैं जल्दी से अंदर, देर ना करते हुए, और देखते हैं कि आखिर अंदर में किस तरीके से इस घर को बनाया जा रहा है। फ्रंट एलिवेशन में आप देखिएगा तो दाहिने की तरफ में आपको एक सुंदर सा पोर्टिको का निर्माण भी यहाँ पे किया जा रहा है। तो दोस्तों बाहर से तो आपने देख लिया कि घर को किस तरीके से बनाया जा रहा है। अब चलते हैं अंदर, देखते हैं कितना रूम मिलता है और किस तरीके से इस घर को कंप्लीट किया जा रहा है। ऊपर में स्टेनलेस स्टील का रेलिंग है, नीचे में आप देख पा रहे हो लगभग बारह फीट बाई तेरह फीट के आसपास का यह पोर्टिको है। और इसका सीलिंग में देखिएगा तो चार लाइट के लिए पॉइंट दिया गया है, इसके साथ साथ फैन के लिए बीच में पॉइंट दिया गया है। इन सारा चीज़ को आपको ख्याल रखना चाहिए जब आप घर के लिए छत का ढलाई है वो करते हो, कहाँ पे पॉइंट देना है उसी में आपको डिसाइड करना होता है। तो इस तरीके से हो गया। यहाँ से इस घर के लिए मेन एंट्रेंस है जहाँ पे चैनल गेट का प्रयोग है वो किया जा रहा है। और जैसे ही आप घर में प्रवेश करते हो देख सकते हो टाइल वगैरह का काम यहाँ पे किया जा रहा है कुछ इस तरीके से। और इसके दाहिने साइड में ये आपका वेटिंग एरिया है, आप देख सकते हो। और यहाँ पे आर्क शेप के साथ में आगे जाते हैं तो फिर आपको दिखाऊंगा कैसे काम किया गया है। यहाँ पे आपको दाहिने साइड में घुसने के साथ ही इस घर के लिए बनाया जा रहा है पूजा रूम। पूजा रूम के लिए बहुत ज़्यादा दरवाज़ा का आवश्यकता नहीं होता, ढाई फीट बाई सात फीट के आसपास का भी जो डोर है उससे आपका काम चल जाता है। अंदर में देखिए कुछ इस तरीक़ा से लिंटल के लेवल तक, मतलब सात फीट की ऊंचाई तक कुछ इस तरीक़ा से टाइल्स वगैरह का जो काम है वो किया जा रहा है। बहुत सारे डिज़ाइन इसमें आता है, आप अपने पसंदीदा डिज़ाइन है वो लगवा सकते हो। ये बीट के साथ भी आप काम है वो करवा सकते हो, इससे काफ़ी अट्रैक्टिव लगता है। जो आपका पूजा रूम होता है वहाँ पर काफ़ी अच्छा माहौल आपका बन सकता है। तो इस तरीक़ा से यहाँ पर काम है वो किया जा रहा है। एलिवेशन टाइल यहाँ पर आप लगा हुआ देख पा रहे हो। इसके साथ साथ आप इधर आइएगा तो आपको यहाँ पे मिल जाता है आर्क शेप का किया गया कुछ काम। ये आपका हॉल है, आगे आपको ये डाइनिंग एरिया है। इसके साथ साथ दाहिने तरफ आपको सीढ़ी भी मिलेगा। अभी आपको दिखाता हूँ कैसे काम किया जा रहा है। ये देखिए इस तरीक़ा से अंदर में जो पुट्टी का काम है वो चल रहा है। नीचे में टाइल वगैरह का काम भी आप ईजिली यहाँ पे देख पा रहे हो। कुछ इस तरीक़े से यहाँ पे काम है वो किया जा रहा है, ये आप देख सकते हो। इसके साथ साथ थोड़ा और आगे बढ़ते हो तो आपको लेफ़्ट साइड में ये देखिए कुछ इस तरीके से खाली जगह मिल जाता है। एक छोटा सा रूम है जिसे आप स्टडी रूम के रूप में इस्तेमाल कर सकते हो, गेस्ट रूम के रूप में भी इस्तेमाल है वो कर सकते हो। और इसके साथ साथ और आगे चलते हो तो आपको इधर मिल जाता है घर के लिए सीढ़ी। जी दोस्तों, क्लॉक वाइज सीढ़ी यहाँ पे निर्माण किया गया है। पहला फ्लाइट पार्टी हो गया, लैंडिंग हो, फिर सेकंड फ़्लाइट पार्ट होते हुए घर में चले ऊपर चले जाते हो। यहाँ पे सीढ़ी के नीचे से एक एग्जिट डोर भी दिया गया है, आप इजीली यहाँ पे देख पा रहे हो। इसके साथ साथ यहाँ पे आपको इस घर के लिए पहला रूम मिल जाता है। ये देख सकते हो लगभग चौदह फीट बाई बारह फीट के आसपास का रूम है। कंफर्टेबल साइज़ यहाँ पे लिया गया है। और इसके साथ साथ अंदर में जो पुट्टी वगैरह का काम है वो चल रहा है, इजीली आप यहाँ पे देख पा रहे हो। इसके साथ थोड़ा और आगे चलते हो, चलिए मैं आपको पूरा चीज़ दिखाता हूँ कि किस तरीक़ा से इस घर में काम है वो किया जा रहा है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो ये भी आपको रूम है अटैच टॉयलेट बाथरूम के साथ में, वो देख सकते हो अटैच टॉयलेट बाथ वहाँ पे लिया गया है। और ये आपको रूम है, आप आसानी के साथ यहाँ पे देख पा रहे हो। ये देखिए कुछ इस तरीके से काम है वो किया जा रहा है। और इसके साथ और थोड़ा आगे चलते हो तो यहाँ पे आपको कॉमन टॉयलेट बाथ मिलता है और उसके दोनों तरफ से आपको रूम है वो देखने को मिल जाता है। तो चलिए ये आप देख सकते हो कॉमन टॉयलेट बाथ बनाया जा रहा है। और इसके साथ साथ लेफ्ट साइड में जाएगा तो एक और यहाँ पे आपको चौदह फीट बाई बारह फीट का कंफर्टेबल साइज़ में चार बाई चार या और एक साढ़े चार बाई चार का दो विंडो यहाँ पे लगाया गया है। इसके साथ डबल वेंटिलेटर के साथ में यहाँ पे काम है वो किया गया। कॉर्नर वाला रूम है इसलिए डबल रूम का काम, डबल विंडो का काम यहाँ पे किया गया है। और लाइट वगैरह के लिए पॉइंट भी आप देख सकते हो, ऊपर में लाइट लगाया जाएगा, चार लाइट के साथ एक फ़ैन के लिए पॉइंट है वो दिया गया है। जैसे ही फिटिंग किया जाएगा आपको दिखाऊंगा, यहाँ पे फ़ैन आ जाएगा, चारों कॉर्नर पर लाइट आ जाएगा। इसके साथ साथ आप देखेंगे तो इस घर के लिए ये जो भी वायरिंग वगैरह का काम है जो कंप्लीट किया जाएगा तो फिर आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से लाइट वगैरह फिट यहाँ पे किया गया। उसके साथ इधर भी आपको एक रूम है वो देखने को मिल जाता है, इजीली आप यहाँ पे देख पा रहे हो। यहाँ पे एक विंडो है। तो इस घर में टोटल चार बेडरूम के अलावा hall, dining area, kitchen, toilet bathroom के साथ में सीढ़ी और पूजा रूम भी आपको देखने को मिल जाता है। टाइल वगैरह का काम अंदर से आप देख पा रहे हो ऑलमोस्ट कंप्लीट होने ही वाला है। इस तरीके से यहाँ पे काम है वो किया जा रहा है। इधर भी आप देख सकते हो ये आखिरी दौर पे काम है वो चल रहा है टाइल का। और ये जो आप पुट्टी का काम देख पा रहे हो, पुट्टी का काम भी अंदर से ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है, बाहर से अभी इसका काम करना है वो बाकी है। तो देखिए इस तरीके से यहाँ पे काम है वो किया जा रहा है। वहाँ से घर में आप एंटर करते हो, इसके साथ यहाँ पे वेटिंग एरिया या फिर हॉल बोले उधर आपको मिलता है पहला रूम। और इसके साथ साथ थोड़ा और, और आगे आते हो तो आपको डाइनिंग एरिया मिल जाता है। उसके साथ इधर आपको मिल जाता है इस घर के लिए सीढ़ी। इसके साथ इधर आपको किचन मिलता है। किचन अब तक आप नहीं देखे हो, आइए मैं आपको दिखा देता हूँ इस घर के लिए कि कैसे बनाया जा रहा है। एल शेप में किचन प्लेटफॉर्म का काम किया जाए ग्रेनाइट वर्क के साथ में। इसके साथ यहाँ पे आप देखिएगा तो ये विंडो है और इसके साथ साथ ये पट्टी का भी इस्तेमाल यहाँ पे किया जा रहा है। नीचे में जो टाइल का काम है वो अभी करना है वो बाकी है। तो आपने देखा कि किस तरीक़ा से इस घर का जो काम है वो किया जा रहा है। और इसके साथ साथ ये देखिए आगे आपको दोनों तरफ से रूम मिलता है। उसके साथ साथ ये थोड़ा और आगे आता हो तो पीछे की तरफ दो रूम और मिलता है, उसके साथ साथ यहाँ पे आपको इस घर के लिए कॉमन टॉयलेट बाथ देखने को मिल जाता है। दोनों तरफ से रूम का काम यहाँ पे किया जा रहा है। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं कि आखिर इस घर को बनाने में अब तक टोटल कितना रुपये का खर्चा आया है। तो बता दूं कि इस घर को 2000 स्क्वायर फीट में बनाया जा रहा है। इसमें आपने देखा था कि इजली इस घर में चार बेडरूम के अलावा hall, dining area, kitchen, toilet bathroom के साथ में सीढ़ी निकाल लिया गया है। पूजा रूम के साथ में घर को अंदर से देखा था आपने कि टाइल का प्रयोग यहाँ पे किया जा रहा है। इसके साथ साथ दीवार में जो पुट्टी का काम है वो भी ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका था। बाहर से पुट्टी करने का पूरा काम है वो बाकी है। तो अब तक का जो टोटल खर्चा बताया जा रहा है इस घर के thekedaar के अनुसार वो 19 से 20 लाख के आसपास में बताया जा रहा है। अब तक का टोटल खर्चा मतलब इसमें लेबर कॉस्ट के साथ साथ मटेरियल कॉस्ट भी इंक्लूडेड है। नक्शा बनाने से लेकर अब तक का टोटल खर्चा मैं आप लोग को बता रहा हूँ। अगर आप भी मुझसे डायरेक्टली बात करते हुए घर का नक्शा बनाना चाहते हो, डायरेक्टली आप व्हाट्सएप में मैसेज भी कर सकते हो। तो बहुत जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में। जैसे ही इस घर का काम पूरा भी कंप्लीट किया जाएगा उसके बाद ही आप लोग को वीडियो लाऊंगा, दिखाऊंगा कि किस तरीके से इस घर को कंप्लीट किया गया। ऐसे बहुत सारे घर का डिज़ाइन वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। Thank you so much.